पुर्वा मुख्य मंत्री ड़क्टर रमान सिंग ने कहा है कि बीते चार सालों में प्रदेश की कॉंग्रेश सरकार ने नई सडक का निर्माण नहीं किया है, साथी पुरानी सडकों का प्रबंधन भी ठीक से नहीं किया गया है डॉक्टर रमन सिंग ने आज रायपूर में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि साल 2018 तक उनकी सरकार ने प्रधान मंत्री ग्रामेंट सडक योजना के तहट 3,250 किलोमेटर सडक का निर्मान किया था वहीं मुख्यमंत्री ग्राम गौरो पत्थ योजना के तहट 6,211 गौरो पत्थ बनाए गए थी 18 तक हमारी सरकार ने प्रधान मंत्री ग्राम सडक योजना में 3,250 किलोमेटर सडक याने 1,555 सडक बनाई थी अब भुपेल पगेल को जवाब देना चाहिए कि इन्होंने चार साल में किसली सडकें 36 गड़ में बनाई हैं हमें आखडे थी और कुछ आखडे बता रहा हूं मुख्यमंत्री ग्राम गौरो पत्थ 6,211 गौरो पत्थ का निर्मान हमने किया 6,211 मल्डिलेंड शडक की लंबाई 31 किलोमेटर से 30 गौना बढ़ा के 936 किलोमेटर किया गया ये भारती जन्त पाल्डी सरकार की उखलब धी बता रहा हूं हमारी सरकार ने दो लेंड सडक की लंबाई एक हजार 259 किलोमेटर से बढ़ा के पाज गुना बढ़ाया 6271 किलोमीटर हमारी सड़क एक 24 ब्लोक और 7 मीटर चोड़े सड़क को जोड़ता है टॉक्टर सीन ने कहा कि कॉंग्रेट सरकार ने जन घोशना पत्र में किये गए शराब बंदी के वाइदे को अब तक पूरा नहीं किया है उन्होंने वनवासियों के अधिकार हनन का मुद्दा भी उठाया